ख़बर आ रही है कि राज ठाकरे की जो पत्नी है उनको अस्पताल में भरती कराए गया, उनकी सर्जरी हुई है क्योंकि उनकी पत्नी को उनके पालतू कुट्ले दे इतनी बुरी तरीके से काटा है वो भी चेहरे पर की पैसट टाके लगाने पड़े है पैसट टाके लगाने पड़े हैं और प्लास्टिक सर्जरी की भी जरुवत पड़ी है शर्मिला राज ठाकरे की पत्नी है, राज ठाकरे एक प्रेस कांफरेंस घर पे करने वाले थे जो उनकी चीक बोन्स होती है, जो चेहरे पर जो बोन्स है, वहाँ तक कुत्ते की दांत गड़ गए थे पैसट टाके चेहरे पर लगे हैं अभी इस वक्त तो अस्पताल में पड़ती है, तुरंत सर्जरी कराई गई है मूंबई के हिंदुजा अस्पताल में रेकवरी राज साकरिक प्रेस कांफरेंस करने वाले थे घर पर और प्रेस कांफरेंस को खतम होते ही तुरंत वो अस्पताल भागे है और अस्पताल पहुचने पर उनको ये पता लगा है कि पैसट टाके लगे हैं और वो भी चीक पर और प्लास्टिक सर्जरी कराने के जरूत पड़ी है राज ठाकरे की पत्नी शर्मिला उनको हर एक ने देखा था जो चुनाव हुए थे उसमें किस तरीके से बढ़ चड़ कर राज ठाकरे के साथ कैंपेनिंग में हिस्सा लेते हुए और राज ठाकरे के पास दो कुत्ते हैं एक जेम्स और एक एक का नाम है बॉंड और एक का नाम है जेम्स ग्रेट डेन ब्रीड के यह जो कुत्ते हैं ग्रेट डेन एक बड़ी ब्रीड का गुत्ता होता है जो कि काफी लंबा जोड़ा होता है और आप खबर देखकर शायद थोड़े हैरान हो रहे होंगे कि आखिर ये भी कैसे हो सकता है लेकिन हाँ ये बात सही है कि चेहरे पर 65 टाके आए हैं राज ठाकरे की पतनी शर्मिल और प्लास्टिक सर्जरी करनानी पड़ी है हिंदुजा अस्पताल में भड़ती है एक बड़ी ही खतरनाक ब्रीड होती है ग्रेट डेन में परिवार वालों का कहना है कि जो बॉंड जिस कुप्तेखा नाम है उसने तब अटाक किया जब प्रेस कॉन्फरेंस होने वारी थी अमरिता इस वक था हमारे साथ है अमरिता पहले तो ये बताए उनकी तबियत कैसी है देखिए अब फालों ने अस्पिताल में भर्ती कर दिया गया था कल दो पर बारा बजे कड़ी पनिये घटना हुई थी जब राच्थाकरे के घर प्रेस कॉन्फरेंस के लिए सब रिपोर्टर्स को बुलाया गया था हम वही पर बैठे थे प्रेस कॉन्फरेंस एक घंटा क सब्सक्राइब के यब लेड शुरू हुई जब पताफिला के घर में जो तीन कुटे है तीनों को टीन वर्ट बढड के कुघ आरा के चुटे में राच्थाकरे की वाइब फाला था कि बहुत अग्हून बह रहा था पुट भी फट गये थे जिस वज़े से उसको उनको हॉस्पिन लेके गये थे अभी ये पता चदरा है कि उनकी जो तबियत है वो फिलहाल स्टेबिल है और कुछ डेंजर नहीं है लेकिन स्टिचिस बहुत ज्यादा पड़े है चहरे पर करीबन 65 स्टिचिस है चहरे पर लगए है इस वज़े से रिकवरी के लिए काफी वक्त लगेगा लेकिन फिलहाल जो है वो उनकी तबियत बहतर है शुग्र है जान करेगे आपका करेूँ जान करेगे अश्मेर के लिए एक कि लिए बड़े करेगेगादार पर लेकिन से पहरे बहतर है